ये जन्म क्या है, मृत्यु क्या है? ये जन्म क्या है, मृत्यु क्या है? हम कहते हैं इसने जन्म लिया, हमने कहा उसकी मृत्यु हो गई। कभी सोचा तुमने ये जन्म क्या है भाई और मृत्यु? कौन जन्मता है और कौन मरता है? तू मरता है, तूने जन्म लिया है। जिस शरीर को तूने लिया हुआ है अभी, जिसका नाम तेरे साथ है, क्या इसको जन्म कहेगा? और एक दिन ये शरीर नहीं रहेगा, इसको तेरी मृत्यु कहेगा? हम कहते हैं ना, अरे यार फलाना फलाना आदमी जो है ना वो मर गया। कहते हैं ना, अरे यार वो है ना मर गया। कोई भी किसी का भी नाम हम ले लेते हैं कि अरे यार वो नारायण दास मर गए, अरे उसके यहाँ बेटे ने जन्म लिया। कहते हैं, हम तो यही कहते हैं ना, बेटे ने जन्म लिया, अरे बधाई हो, मोहन करेंगे, मुबारक हो, ओए उसके बेटे का जन्म हुआ है, ओए उसका बेटा हुआ है। फिर अरे वो नारायण दास मर गए, पता है, अरे वो मदन लाल जी की मृत्यु हो गई। अच्छा कब हुई यार, क्या हुआ? हम इसको मौत कहते हैं। हम मौत कहते हैं मतलब सिंपल, बड़ा इजीली कि वो मर गया, बड़ी इजीली कहते हैं उसका जन्म हो गया। जन्म हुआ खुश, लड्डू बर्फी खाएंगे, चलो पार्टी, बच्चा हुआ पार्टी दे। मौत हो गई अफसोस, जाओ भाई अफसोस मनाना है। क्या यही जन्म है? क्या यही मृत्यु है? जिंदगी के कुछ गहरे सवाल हैं जो हम कभी अपने से नहीं पूछते। आज सोच, तू आज जैसे जी रहा है तो कितना जोन सा है अपने अहंकार के साथ जीता है। तो देख, कोई अपने को समझता है मैं बड़ा सेठ हूं, ऐसे चलता है। कोई बड़ी बड़ी गाड़ियां लेके घूम रहा है, कोई बड़ी बड़ी कुर्सियों में बैठा हुआ है। कैसे, कितने अहंकार से जीते हैं सब। कोई कहता है मैं मिनिस्टर हूं, कोई कहता है मैं स्टार हूं, कोई कहता है मैं सेठ हूं, मैं ऑफिसर हूं, मैं मां हूं, मैं बाप हूं, मेरा बेटा अमेरिका में। इतना सब लेकर घूमते हैं अहंकार पर। कभी आज तक सोच, तूने जाना, तूने जाना कि जिसका जन्म हुआ उसकी मृत्यु होगी। तू अगर सेठ है, तू कोई मिनिस्टर है, स्टार है, तू माँ माँ है, पिता है, तू कुछ भी है, तू अमेरिकन है, तू जापानीज है, तेरी मृत्यु होगी। Do you know? मौत आएगी। और जिंदगी की आयु क्या है? आज शरीर में उम्र कितनी है? ज्यादातर संसार के अंदर उम्र देख ले, एवरेज एज जो है साठ साल सत्तर साल रह गई है, sixty to seventy years average. कोई अस्सी जी जाए अलग बात है, पर जनरली जहां साठ क्रॉस करती है, सत्तर आती है, आदमी कहता है खत्म, दिन खत्म। आजकल पता ही लगता पचास के बाद कब फ्यूज उड़ जाता है, और सत्तर के आसपास तो आदमी निपट ही जाता है। कोई बाई चांस दस पांच साल पंद्रह साल आगे जी जाते हैं, कोई लोग सौ भी ले लेते हैं, पर ज्यादातर एवरेज। तो तू सोच, तेरी उम्र में से अगर तू अगर समझ ले तेरी जो भी आयु है, तेरी जो भी आयु है, सपोज तेरी उम्र आज चालीस साल है, तो तीस साल आगे हो रहे हैं तेरे, और तीस साल अगर जिंदगी के तू अभी जोड़ दे, दो हज़ार तेईस चल रहा है, तो दो हज़ार तिरपन आइदर और बिफोर you will die, तू मर जाएगा। तो सोच कि अगर जो है तेरी मृत्यु होगी तो क्या तेरा ये सब अंपायर रहेगा? तो कितना बड़ा सेठ हो, तेरी हजारों करोड़ की प्रॉपर्टियां हो, तो कितना बड़ा मिनिस्टर हो, कितना बड़ा स्टार हो। एक भिखारी है जिसके पास कुछ भी नहीं है, और एक है इस पे अंबार है। तो देख, कुछ लेके जाता है कोई? सुई भी ले जाता है साथ में, नीडल। तो सोच, मृत्यु तेरा दिवाला कर देती है, दिवाला तेरे को बैगर बना देती है। ऐसे हाथ जाते हैं ऐसे। जब गया सिकंदर तो दोनों हाथ खाली थे, सत्तर परसेंट धरती को जीतने वाला खाली हाथ गया। तूने कभी सोचा अपनी आयु में से सत्तर साल कह रहा हूं, अस्सी नब्बे जो तेरी मर्जी हो लगा ले, और दो हज़ार तेईस में जोड़ दे, वो तेरी मौत की तारीख है, आइदर और बिफोर। कभी तूने सोचा एक दिन तू मरेगा? तेरी जिंदगी की यात्रा आगे बढ़ती है, हर साल तू हैप्पी बर्थडे मनाता है, हैप्पी बर्थडे। कोई कहता है हैप्पी सिल्वर, हैप्पी जो है गोल्डन जुबली। पता है जिंदगी मौत की तरफ चल रही है, मृत्यु की तरफ, और तू हैप्पी बर्थडे मनाता है। बच्चे मनाए तो ठीक है, पचास साल चालीस साल साठ साल में आकर कोई हैप्पी बर्थडे मनाए, क्या भाई शोक का दिन नजदीक आ रहा है, तू जन्मदिन मना रहा है अपना।
तो जन्म क्या है, क्यों हुआ, मृत्यु क्या है, क्या होगा, जाना। इस शरीर में जिंदगी आई, तुझे मालूम है ना, मां की कोख से जब तूने जन्म लिया, जब नाभि से तेरे को कट किया गया, तो सोच मां की नाभि में तू मां की धड़कन से धड़क रहा था, बाहर आते ही तू मृत हो गया, कटते ही मृत। और उसी समय अगर आत्मा, वो चेतना, वो कॉन्शियस, वो ऊर्जा तेरे अंदर आती है तो कहते हैं जन्म हो गया। नहीं आई तो मृत। देख कितने बच्चे मरे हुए पैदा होते हैं, कहते हैं ना मरा हुआ पैदा, सब मृत ही आते हैं। वो जो इंडिविजुअल आइडेंटिटी, जो अंदर जो है इंडिविजुअल आइडेंटिटी, वो आत्मा चेतना जब प्रवेश करती है तो कोई जन्म लेता है। वो आत्मा तेरे भाग्य की चिप लेके आती है, तेरी लक नसीब की, जन्म से मौत तक इस शरीर में क्या होगा, कि कहां तेरे जीवन में क्या होगा, जन्म से मौत तक का पूरा स्क्रिप्ट लिखा हुआ इसमें, जो तेरे पिछले जन्म का संचयित कर्म, कलेक्टिव कर्म है। तो तू सोच, वो आत्मा अंदर आई तो कहते हैं जन्म हुआ, चेतना अंदर आई, ऊर्जा आई तो जन्म हुआ। और जिस दिन वो निकलती है उसको हम मृत्यु कहते हैं। पर जन्मा कौन, मृत कौन हुआ? शरीर जन्म लिया परंतु अंदर सांस नहीं आई, मोबाइल है पर बैटरी नहीं है तो मोबाइल डेड है। अंदर इंडिविजुअल, पहले मां की धड़कन से धड़क रहा था, अब आत्मा रूपी धड़कन आई, उसका भाग्य लेकर अब वो इंडिविजुअल आइडेंटिटी हो गया, मां बाप से अलग हो गया, मां से अलग हो गया, तो उसको हम कहते हैं जन्म हो गया। किसका जन्म हुआ? जिसका नाम हुआ, नाम। अब किसने जन्म लिया? कोई रिंकू ने जन्म लिया। किसने जन्म लिया? कोई रुचि जन्म ले रही है। जन्म हुआ है। तो जो जन्म हुआ है वो उस नाम का हुआ है। शरीर तो मरा हुआ था और जो अंदर ऊर्जा गई वो तो जन्मती है ना मरती है। कहा ना आत्मा वो ऊर्जा ना जन्मती है ना मरती है। तो जन्मा कौन? एक नाम जन्मा। जो शरीर के अंदर चिप आई भाग्य की, उसके साथ वो नाम जुड़ा। वो जो नाम जुड़ा, उस नाम के साथ अब उस शरीर की यात्रा चलेगी। जो संचयित कर्म, कलेक्टिव कर्मा कहा, मृत्यु तक की तारीख उसमें लिखी गई है चिप में, कब मरेगा, कब एक्सीडेंट होगा, क्या भाग्य जिसको कहते हैं, नसीब, लक, डेस्टिनी। तो मृत्यु तक, यानी शरीर से आत्मा निकलेगी जिसे तू मृत्यु कहता है, वहां तक का सब लिखा गया।
तो जन्म की सही परिभाषा कि जब तेरे अंदर बैटरी आई, आत्मा आई, एनर्जी आई, कॉन्शियस चेतना कुछ भी कह ले, और मृत्यु हम कहते हैं जिस दिन वो बैटरी बाहर आई। तो ये शरीर मरा हुआ ही था, मरा हुआ ही तू है, अंत में भी मरा हुआ है, पर तू नहीं जान पाया कि ये शरीर जो है ये मैं नहीं हूं जिसका नामकरण हुआ है। ये शरीर मुझे मिला है, अंदर ऊर्जा जो आई है इस गाड़ी को चलाने में मुझे इसलिए जन्म मिला है कि मैं अपने पिछले जन्म के भाग्य के चक्र को जला पाऊं और अपने घर लौट पाऊं, ताकि शरीर और ऊर्जा के बीच में वो मेरी चिप जल जाए, मेरे कर्मों का खाता जल जाए और मैं शरीर से प्रस्थान कर जाऊं अपने घर को, गॉड होम, भगवान के घर। यही सब भगवता उपलब्ध लोगों ने बताया, जिसको तू आज राम कृष्ण BUDDHA महावीर जिससे गुरु नानक राम परमानंद साईं बाबा मीरा सहजो लल्ला लाओ सुकरात कहता है। तो जन्म बड़ा इजीली तू कहता है जन्म हो गया, किसका हुआ? शरीर का, वो तो मरा हुआ था, अंदर आत्मा आई, वो ऊर्जा, वो तो कभी जन्म लेती नहीं। तो दोनों का कॉम्बो हुआ, जो नाम आया उस आत्मा उस ऊर्जा के साथ जो चिप आई तेरी जन्म से मौत की, उस नाम का जन्म हुआ। ये कोई रूही का जन्म हुआ है, किसी मोना का जन्म हुआ है, है ना। ये जन्म किसका? नाम का हो रहा है। इस नाम के जन्म के साथ सारी कथा लिखी है, जैसे कहते हैं राम लीला कृष्ण लीला, ऐसी तेरी लीला शुरू हो गई, प्ले। तो जन्म और मृत्यु को हमें जानना है। जन्म ना शरीर का होता है ना आत्मा का, ना शरीर मरता है ना आत्मा मरती है। सिर्फ तू जन्मता है अपने नाम के साथ और तू मरता है अपने नाम के साथ। तेरे नाम का जन्म होता है, तेरे नाम का मौत होती है। और उसमें अगर वो चिप तूने इस शरीर में सही इस्तेमाल किया, भाग्य को relax में भोगा आराम से, तो फिर ये ऊर्जा तुझे पार ब्रह्म गॉड होम ले जाती है। नहीं तो मरकर फिर तू लौट जाता है। कभी भी चौरासी से चौरासी लाख में, कभी मनुष्य अगले जन्म। तो इसलिए जन्म है शरीर में उस ऊर्जा का प्रवेश, और मृत्यु है उस ऊर्जा का शरीर से निकलना। और इस दोनों के बीच में खेल को खेलना है। तेरे किए हुए कर्मों की खेती को तुझे काटना है।
सहज में, relax में इस जीवन को स्वीकार करना है, तो फिर तू अपने घर पहुंचेगा, गॉड होम। तो इसलिए जन्म क्यों हुआ, मृत्यु क्यों हुई, तूने पढ़ा ना स्कूल टाइम में, BUDDHA ने एक मरे हुए को देखा और जिंदगी बदल गई। सिद्धार्थ ने एक मरे हुए को देखा कि मरने के बाद क्या, और देख उस खोज में निकला मरने के बाद क्या, और मुक्त हो गया, BUDDHA हो गए। तूने कभी सोचा मरने के बाद क्या? तू तो बड़े आराम से कहता है वो मर गया, तू नहीं मरेगा क्या? तो तेरे नाम का जन्म हुआ जिसकी मौत होगी। देख तेरे पर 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 दादा पर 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 नानियां मर गई, नाम है उनका याद तेरे को। क्योंकि जो इस संसार में जन्म और मृत्यु के बीच के खेल को, इस शरीर की यात्रा को सही चलाते हैं, उनका नाम अमर हो जाता है, और नहीं चलाने वालों का नाम डूब जाता है। इसलिए इस जन्म को सफल बनाना है तो जन्म का अर्थ जान, मृत्यु का अर्थ जान। ना कोई जन्मता है ना कोई मरता है। तेरा नाम कई नाम बार कई बार तू मर चुका, जन्म ले चुका। इस जन्म को सफल करना है तो अपने नाम की कदर कर, जीवन के खेल को समझो, ताकि मृत्यु सफल हो सके और जन्म ये तेरा उस परम धाम तक पहुंचे, तभी ये यात्रा सफल होगी। समझे?